हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में जो आप लोगों ने कमेंट किये हुए उन सभी कमेंट का जो है मैं आप लोगों को वन बाई वन आंसर बताने वाला हूँ और सांती ही में दोस्तो आज जो है मैंने एक वीडियो बनाई वी थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया तो इस वीडियो के इंड में जो है आप लोगों को कुछ इस प्रकार से यहां पर एक वीडियो का आइकन सो होगा तो उस पर क्लिक करके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं और अगर आपके पाश जो है आपकी किताबे नहीं है फिर भी आप जो है साइमेंट में कमेंट है इन्होंने यहां पर पूछा हुआ है कि जो स्टडी सेंटर वो जो है यह चेंज करना चाहते हैं तो कैसे होगा तो देखिए स्टडी सेंटर चेंज करने के लिए मैंने एक वीडियो बनाई वी थी कैसे आप लोग जो है जो आपका स्टडी सेंटर है वो आप जो ह second comment किया हुआ है इसमें इन्हों लिखा हुआ है कि first year के paper दिये हैं मुझे second year के paper भी वहीं देने हैं और मुझे center change करना है तो इन्हों का center change से related question है second comment तो मैं already इनको बता चुका हूँ इसका जो answer है solution है फिर next comment है राहुल का इन्होंने पूछा हुए कि एक confusion है please clear कर दो मेरा जुलाइगस 2023 में back आई थी assignment में मैंने अभी जनवरी February 2024 में back form fill किया उसके assignment कब होंगे तो देखिए assignment जो है आप लोगों के हो रहे हैं बट जिन भी student ने assignment का back form fill किया हुआ है उन लोगों के जो है यहाँ पर issue हो रहा है क्योंकि वो लोग जो है assignment देते टाइम जो है उनका login नहीं हो रहा है तो आपको बता दो कि आपको जो है फर्स्ट जनवरी तक वेट करना है और उसके बाद जो है अगर आपका login होगा तो मैं आप लोगों को करके पूछा हुआ है कि date sheet कब तक upload करोगे 2024 exam की तो देखिए 2024 की date sheet है वो जल्दी ही जो है university announce कर देगी पहले आपका जो है confirm हो जाएगा कि exam इस दिन से है तो उसके बाद जो है आपकी date sheet जो है वो आती है ठीक है उसके बाद यहाँ पर next comment है इन्होंने यहाँ पर लिखा हु फिल किया हुए next year में तो अभी जो है admission हो रही है आप जो है form fill कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर मुक्की रावत है इन्होंने पूछा हुए कि digital marketing का भी exam paper लाओ तो भाई अगर possible हो पाएगा तो जरूर लेके आऊंगा अगर नहीं हो पाएगा तो आप लोगों को जो आपक किताबें हैं उनमें से ही पढ़ना होगा उसके बाद अनिल सिंग है इन्होंने पूछा हुए कि assignment तो कुछ नहीं खुल रहा है तो देखिए assignment आपका अगर नहीं खुल रहा है तो इट्स मेंस कि आप जो है जो है summer season के यली वाले student है इसलिए आपका जो है assignment नहीं login हो रहा है बट एक बार फिर भी जो है आप confirm चेक कर लिजेगा कि आपने जो वहाँ पर enrollment नंबर और जो date of birth एंटर किया हुआ है क्या वो right है उसके बाद यहाँ पर next comment है इन्होंने पूछा हुआ है कि BA first semester में कौन- बट फिर भी आप जो है एक बर जो आपका study center है वहाँ पर जाकी पता कर सकते है ठीक है और इन्होंने जो है second comment किया हुआ है कि minor subject की assignment हो रहे हैं क्या तो देखिए वहाँ पर जो आपके subject है उनको जो list है वो आपको सो होगी जब आप assignment देने जाओगे तो आपको क्या करना है आपको वहाँ पर जो list है वो देख लेनी है एक बर और वहाँ पर चेक कर लीजिएगा अगर minor subject आपके वहाँ पर है और आप क्लिक करके उसको देखिएगा क्या जो है login हो रहा है उसमें अगर हो रहा है तो आप दे सकते हैं ठीक है उसके बद यहाँ पर next comment है इन्होंने पूछे जाते हैं वो share करता है तो तब ही मैं आप लोगों की साथ share कर सकता हूं otherwise नहीं कर सकता हूं तो इसलिए मैंने आपको वीडियो में कहा था कि आप जो भी assignment दे रहे हैं उसके screenshot मुझे share कीजिए ताकि आप लोगों को help हो सके तो दोस्तों यह आपके कुछ comment थी जिनका आप कैसे अच्छे marks लेके आ सकते हैं तो आपको गया गरना है नीचे discussion box में वीडियो का link दिया हुआ है तो उस पर click करके देख सकते हैं यह साथी में यहाँ पर आपको अभी वीडियो का icons होगा इंड में उस पर भी click करके आप लोग देख सकते हैं ठीक है और आप लोगों जो हमारा WhatsApp ग्रूप है वो जोइन नहीं किया हुए तो नीचे discussion box में WhatsApp ग्रूप का जो link है वो दिया गया है तो click करके आप लोग जोइन कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको हमारी next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and good night